नमस्कार दोस्तों, मैं हूं हरिशंकर मिश्रा सर और आज आपका हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। आज हम दोस्तों आपके लिए इतिहास से संबंधित टॉप 25 क्वेश्चन लेकर आ चुके हैं। यह क्वेश्चन दोस्तों आपके हर एक एग्जाम के लिए अवेलेबल होने वाले हैं। हम आपके लिए दोस्तों हमेशा वही क्वेश्चन लेकर आते हैं जो एग्जाम में आ चुके होते हैं या फिर इनके एग्जाम में बार बार आने की संभावना होती है। अगर आपने दोस्तों चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ना किया हो तो कृपया कर कर लें। चलिए दोस्तों आज का पहला टॉप क्वेश्चन देख लेते हैं। सिंधु सभ्यता का पत्तन नगर यानी बंदरगाह कौन सा? आपके लिए ऑप्शन है option number A Kalibangan, option B Lothal, option C Ropar, option D Mohenjodaro. चलिए इसका आंसर देखते हैं। सिंधु सभ्यता का पत्तन नगर यानी जो बंदरगाह है वह मुख्यतः ऑप्शन नंबर बी यानी लोथल को माना जाता है। जबकि दोस्तों हमें ध्यान रखना है लोथल वर्तमान में गुजरात अहमदाबाद नगर में स्थित है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन था एग्जाम की दृष्टि से। चलिए दोस्तों अगला टॉप क्वेश्चन देखते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों के मकान बने होते थे। आपके लिए ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए पक्की ईंटों के, ऑप्शन बी पत्थर के, ऑप्शन सी लकड़ी के, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। चलिए इसका आंसर देखते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोगों के मकान है वह मुख्यतः पक्की ईंटों के बने थे। जबकि दोस्तों हमें ध्यान रखना है सिंधु घाटी सभ्यता को नगरीय सभ्यता तथा शहरी सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। अगर आपने दोस्तों चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ना किया हो तो कृपया कर कर लें। चलिए दोस्तों अगला टॉप क्वेश्चन देखते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के विशाल स्नानागार कहां पर पाए जाते हैं? आपके लिए ऑप्शन है option number A Harappa, option B Mohenjodaro, option C Ropar, option D Kalibangan. चलिए इसका आंसर देखते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के जो विशाल स्नानागार तथा जो विशाल अन्नागार है वह मुख्यतः मोहनजोदड़ो में पाए जाते हैं। जबकि दोस्तों हमें ध्यान रखना है मोहनजोदड़ो की खोज 1922 में राखल दास बनर्जी ने की थी। आपको दोस्तों इनमें से जितने भी क्वेश्चन के आंसर आते हैं उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। चलिए दोस्तों अगला टॉप क्वेश्चन देखते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम की दृष्टि से। भारत में सबसे पहले खोजा गया शहर कौन सा? आपके लिए ऑप्शन है option number A Harappa, option B Punjab, option C Mohenjodaro, option D Sindh. चलिए इसका आंसर देखते हैं। भारत में सबसे पहले खोजे गए शहर का नाम हड़प्पा है। जबकि दोस्तों हमें ध्यान रखना है हड़प्पा की खोज 1921 में दयाराम साहनी ने की थी। अगर आपने दोस्तों चैनल को लाइक ना किया हो तो कृपया कर कर लें। चलिए दोस्तों अगला टॉप क्वेश्चन देखते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा भवन कौन सा है? आपके लिए ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए विशाल स्नानागार, ऑप्शन नंबर बी अन्नागार, ऑप्शन सी स्तंभ हॉल, ऑप्शन डी दो मंजिल मकान। चलिए इसका आंसर देखते हैं। मोहनजोदड़ो में जो सबसे बड़ा भवन है वह विशाल अन्नागार को माना जाता है, जबकि दूसरे नंबर पर विशाल स्नानागार को माना जाता है। जबकि दोस्तों हमें ध्यान रखना है विशाल अन्नागार और विशाल स्नानागार मोहनजोदड़ो में पाए जाते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। जबकि दोस्तों हमें ध्यान रखना है मोहनजोदड़ो की खोज 1922 ईस्वी में राखलदास बनर्जी ने की थी।
आपको दोस्तों जितने भी क्वेश्चन के आंसर आ रहे हैं कमेंट बॉक्स में जरूर लिखते चलना। चलिए दोस्तों अगला टॉप क्वेश्चन देखते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मानव द्वारा उपयोग की गई पहली धातु कौन सी थी? आपके लिए ऑप्शन है option number A aluminium, option B लोहा, ऑप्शन सी तांबा, ऑप्शन डी चांदी। चलिए इसका आंसर देखते हैं। मानव द्वारा उपयोग की गई पहली धातु मुख्यतः तांबे को माना जाता है, जबकि दोस्तों लोहे को किस काल में खोजा गया, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। चलिए दोस्तों अगला टॉप क्वेश्चन देखते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वर्तमान में कालीबंगा कहां पर स्थित है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए ऑप्शन है option number A Uttar Pradesh, option B Sindh, option C Gujarat, option D Rajasthan. चलिए इसका आंसर देखते हैं। वर्तमान में जो कालीबंगा यह मुख्यतः राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में स्थित है, जबकि दोस्तों हमें ध्यान रखना है कालीबंगा से मुख्यतः जुते हुए खेतों के साक्ष्य मिले हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन था। चलिए दोस्तों अगला टॉप क्वेश्चन देखते हैं। हड़प्पा वासी किस वस्तु के उत्पादन में अग्रणी थे? आपके लिए ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए मुद्रा, ऑप्शन बी कांसे के औजार, ऑप्शन सी कपास, ऑप्शन डी जोश। जबकि दोस्तों हमें ध्यान रखना है हड़प्पा सभ्यता में मुद्राएं, कांसे की औजार, कपास तथा जोश सभी चलते थे, जबकि हड़प्पावासी जो थे यह मुख्यतः कपास के उत्पादन में अग्रणी माने जाते हैं। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, देवी माँ की पूजा किससे संबंधित है? आपके लिए ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए सिंधु घाटी सभ्यता से, ऑप्शन बी आर्य सभ्यता से, ऑप्शन सी भूमध्य सागरीय सभ्यता से, ऑप्शन डी उत्तर वैदिक सभ्यता से। चलिए इसका आंसर देखते हैं। देवी माता की जो पूजा है यह मुख्यतः सिंधु घाटी सभ्यता में की जाती थी, जबकि दोस्तों हमें ध्यान रखना है सिंधु घाटी सभ्यता में पशुपति, कुबड़ वाला बैल तथा देवी माँ की पूजा भी की जाती थी। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, हमें ध्यान रखना है सिंधु घाटी सभ्यता में पशुपति, कुबड़ वाला बैल तथा देवी माँ की पूजा भी की जाती थी। चलिए दोस्तों अगला टॉप क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दस, कौन सा सिंधु शहर जो बिना गढ़ या फिर किले की बना हुआ है? आपके लिए ऑप्शन है option number A Kalibangan, option B Harappa, option C Mohenjodaro, option D Chanhudaro. चलिए इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर होगा चन्हूदड़ो। जबकि दोस्तों हमें ध्यान रखना है कालीबंगा, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो से हमें किले के साक्ष्य मिले हुए हैं, जबकि चन्हूदड़ो से हमें किले के साक्ष्य नहीं मिले हैं। अगर आपने दोस्तों चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ना किया हो तो कृपया कर कर लें। चलिए दोस्तों अगला टॉप क्वेश्चन देखते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, कांसे की नर्तकी की जो मूर्ति है वह मुख्यतः हमें कहां से मिली है? आपके लिए ऑप्शन है option number A Mohenjodaro, option B Harappa, option C Kalibangan, option D Lothal. चलिए इसका आंसर देखते हैं। कांसे की जो नर्तकी की मूर्ति है दोस्तों हमें यह मुख्यतः मोहनजोदड़ो से मिली है, जबकि दोस्तों हमें ध्यान रखना है मोहनजोदड़ो की खोज 1922 ईस्वी में राखलदास बनर्जी ने की थी। यह क्वेश्चन दोस्तों हर एक एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। चलिए दोस्तों अगला टॉप क्वेश्चन देखते हैं। विश्व की सबसे प्राचीन सभ्यता का नाम क्या है? आपके लिए ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए सिंधु घाटी सभ्यता, ऑप्शन बी मेसोपोटामिया सभ्यता, ऑप्शन सी मिस्र की सभ्यता, ऑप्शन डी माया सभ्यता। चलिए इसका आंसर देखते हैं। विश्व की सबसे प्राचीन सभ्यता को मेसोपोटामिया सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है, जबकि दोस्तों हमें ध्यान रखना है मेसोपोटामिया सभ्यता का शाब्दिक अर्थ होता है दो नदियों के बीच वाली सभ्यता, यानी दो नदियों के बीच में स्थित सभ्यता को मेसोपोटामिया सभ्यता या फिर सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है।
आपको दोस्तों जितने भी क्वेश्चन के आंसर आते हो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखते चलना। चलिए दोस्तों अगला टॉप क्वेश्चन देखते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि क्या थी? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि क्या थी? आपके लिए ऑप्शन है option number A Tamil, option B Kharosthi, option C अज्ञात, ऑप्शन डी ब्राह्मी। चलिए इसका आंसर देखते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता की जो लिपि है यह मुख्यतः अज्ञात मानी जाती है, यानी सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि की अभी तक खोज नहीं की है। जबकि दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि को भारत में भाव चित्रात्मक माना गया है। हमें ध्यान रखना है सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि को भारत में भाव चित्रात्मक माना गया है। चलिए दोस्तों अगला टॉप क्वेश्चन देखते हैं। वैदिक सभ्यता किस प्रकार की सभ्यता थी? आपके लिए ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए नगरीय सभ्यता, ऑप्शन बी ग्रामीण सभ्यता, option C Ropar, option D none, यानी इनमें से कोई नहीं। चलिए इसका आंसर देखते हैं। वैदिक सभ्यता जो है दोस्तों हमें ध्यान रखना है सर्वप्रथम आर्यों द्वारा निर्मित की गई थी। जबकि दोस्तों इसका आंसर होगा वैदिक सभ्यता जो है यह एक ग्रामीण सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। जबकि दोस्तों हमें ध्यान रखना है सिंधु घाटी सभ्यता को नगरीय सभ्यता या फिर शहरी सभ्यता के नाम से जाना जाता है, जबकि वैदिक सभ्यता एक ग्रामीण सभ्यता, अतः यह आर्यों द्वारा निर्मित की गई थी। जबकि दोस्तों हमें ध्यान रखना है वैदिक सभ्यता जो है यह मुख्यतः दो भागों में विभाजित की गई है, ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। ऋग्वैदिक काल का समय दोस्तों 1500 से 1000 ईसा पूर्व माना जाता है और उत्तर वैदिक काल का समय 1000 से 600 ईसा पूर्व माना जाता है। आपको दोस्तों वीडियो कैसी लग रही है इसका आंसर भी आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। चलिए दोस्तों अगला टॉप क्वेश्चन देखते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आर्यों की भाषा क्या थी? आपके लिए ऑप्शन है option number A Hindi, option number B अरबी, option C Sanskrit, option D Sindhi. चलिए इसका आंसर देखते हैं। आर्यों की जो मुख्य भाषा है यह मुख्यतः संस्कृत मानी जाती है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन था, हमें ध्यान रखना है आर्यों की मुख्य भाषा संस्कृत मानी जाती है। चलिए दोस्तों अगला टॉप क्वेश्चन देखते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आर्य भारत में सर्वप्रथम कहां से आकर बसे थे? आपके लिए ऑप्शन है राजस्थान क्षेत्र में बसे थे, पाकिस्तान क्षेत्र में बसे थे, ऑप्शन सी सप्त सिंधु क्षेत्र में बसे थे, ऑप्शन डी या फिर बांग्लादेश में बसे थे। चलिए इसका आंसर देखते हैं। आर्य जब भारत में आए थे यह सर्वप्रथम ऑप्शन नंबर सी यानी सप्त सिंधु क्षेत्र में बसे थे। जबकि दोस्तों हमें ध्यान रखना है वर्तमान में सप्त सिंधु क्षेत्र पंजाब राज्य में स्थित है। वर्तमान में सप्त सिंधु क्षेत्र पंजाब राज्य में स्थित है। आपको दोस्तों जितने भी क्वेश्चन के आंसर और सभी के आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखते चलना। चलिए दोस्तों अगला टॉप क्वेश्चन देखते हैं। वैदिक लोगों द्वारा किस धातु का प्रयोग सबसे पहले किया गया था? आपके लिए ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए चांदी का, ऑप्शन बी लोहे का, ऑप्शन सी सोने का, ऑप्शन डी तांबे का। चलिए इसका आंसर देखते हैं। वैदिक लोगों द्वारा सर्वप्रथम जो धातु उपयोग की गई थी यह मुख्यतः इन्होंने तांबे को चुना था, यानी तांबे का प्रयोग सर्वप्रथम वैदिक लोगों द्वारा ही किया गया था। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन था एग्जाम की दृष्टि से। चलिए दोस्तों अगला टॉप क्वेश्चन देखते हैं। एग्जाम में से रेलवे, NTPC, एसएससी में कई बार पूछा गया। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, वैदिक आर्यों का मुख्य भोजन क्या था? आपके लिए ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए जौ और चावल, ऑप्शन बी दूध और इसके उत्पाद, ऑप्शन सी चावल और दाल है, ऑप्शन डी सब्जियां और फल। चलिए इसका आंसर देखते हैं। वैदिक आर्यों का जो मुख्य भोजन है यह मुख्यतः हमें ध्यान रखना है दोस्तों दूध और इसके उत्पाद को माना जाता है। वैदिक आर्यों का मुख्य भोजन ऑप्शन नंबर बी दूध और इसके उत्पाद को माना जाता है। जबकि दोस्तों वैदिक आर्यों में जौ और चावल चावल और दाल है, सब्जियां और फल, दूध और इसके उत्पाद सभी पाए जाते हैं, जबकि वैदिक आर्यों का जो मुख्य भोजन है वह दूध और इसके उत्पाद को माना जाता है। चलिए दोस्तों अगला टॉप क्वेश्चन देख लेते हैं। आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या माना जाता है? आपके लिए ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए वीर या योद्धा, ऑप्शन नंबर बी श्रेष्ठ या कुलीन, ऑप्शन नंबर सी यज्ञकर्ता या पुरोहित, ऑप्शन नंबर डी विद्वान। चलिए इसका आंसर देखते हैं। आर्य शब्द का जो शाब्दिक अर्थ है यह मुख्यतः श्रेष्ठ या कुलीन वर्ग से संबंधित होता है। इस क्वेश्चन को दोस्तों एसएससी जीडी कई बार पूछ चुका है। चलिए दोस्तों अगला टॉप क्वेश्चन देखते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या माना जाता है? आपके लिए ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए कृषि, ऑप्शन नंबर बी शिक्षा, ऑप्शन नंबर सी पशुपालन, ऑप्शन नंबर डी व्यवसाय। चलिए इसका आंसर देखते हैं। ऋग्वैदिक आर्यों का जो मुख्य व्यवसाय है पशुपालन को माना जाता है, जबकि दोस्तों हमें ध्यान रखना है आर्यों का जो मुख्य भोजन है वह दूध और इसके उत्पाद को माना जाता है। अगर आपने दोस्तों चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ना किया हो तो कृपया कर कर लें। चलिए दोस्तों अगला टॉप क्वेश्चन देखते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया? आपके लिए ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए यजुर्वेद से, ऑप्शन नंबर बी अथर्ववेद से, ऑप्शन नंबर सी सामवेद से, ऑप्शन नंबर डी ऋग्वेद से। चलिए इसका आंसर देखते हैं। प्रसिद्ध गायत्री मंत्र ऑप्शन नंबर डी यानी ऋग्वेद से हमने इसे ग्रहण किया। जबकि दोस्तों हमें ध्यान रखना है ऋग्वेद में मुख्यतः दस मंडल का वर्णन मिलता है, जबकि ऋग्वेद के तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र का वर्णन मिलता है। जबकि दोस्तों हमें ध्यान रखना है गायत्री मंत्र विष्णु देवता की पत्नी सावित्री को समर्पित माना जाता है। चलिए दोस्तों अगला टॉप क्वेश्चन देखते हैं। आपको दोस्तों जितने भी क्वेश्चन के आंसर आ रहे हैं उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखते चलना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। सबसे प्राचीन वेद कौन सा? आपके लिए ऑप्शन है option number A Yajurveda, option number B Atharvaveda, option number C Samaveda, option number D Rigveda. चलिए इसका आंसर देखते हैं। सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद माना जाता है, जबकि दोस्तों सबसे नए वेद के नाम से किस वेद को जाना जाता है? इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। चलिए दोस्तों चारों वेदों को एक बार देख लेते हैं। यजुर्वेद में दोस्तों यज्ञ संबंधी विचारों के बारे में हमें बातें मिलती है, जबकि दोस्तों सामवेद संगीत को समर्पित माना जाता है। जबकि दोस्तों हमें अथर्ववेद में याद रखना है, अथर्ववेद औषधियों, जादू टोने टोटके के मामले में माना जाता है, जबकि दोस्तों ऋग्वेद को सबसे प्राचीन वेद के नाम से भी जाना जाता है। चलिए दोस्तों अगला टॉप क्वेश्चन देखते हैं। आपको वीडियो कैसी लग रही है इसका आंसर भी आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिख सकते हैं। चलिए दोस्तों अगला टॉप क्वेश्चन देखते हैं। पुराणों में सबसे प्राचीन एवं प्रमाणिक कौन सा पुराण माना जाता है? आपके लिए ऑप्शन है option number A Matsya Purana, option number B Vayu Purana, option number C Vishnu Purana, option D Bhagwat Purana. चलिए इसका आंसर देखते हैं। पुराणों में जो सबसे प्राचीन पुराण है यह मुख्यतः ऑप्शन नंबर ए यानी मत्स्य पुराण को माना जाता है। जबकि दोस्तों हमें ध्यान रखना है पुराणों की कुल संख्या 18 मानी जाती है। ध्यान रखना पुराणों की कुल संख्या 18 मानी जाती है, जबकि जो सबसे प्राचीन पुराण है वह मत्स्य पुराण को माना जाता है। चलिए दोस्तों अगला टॉप क्वेश्चन देखते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ऋग्वेद का कौन सा मंडल सोम देवता को समर्पित माना जाता है? जबकि दोस्तों हम बता चुके हैं ऋग्वेद में मुख्यतः दस मंडल का वर्णन मिलता है। ऋग्वेद का जो तीसरा मंडल है यह गायत्री मंत्र को समर्पित है। चलिए इसका आंसर क्वेश्चन देखते हैं, ऋग्वेद का कौन सा मंडल सोम देवता को समर्पित है? आपके लिए ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए नौ, ऑप्शन नंबर आठ, ऑप्शन नंबर सी सात, ऑप्शन नंबर डी दस। चलिए इसका आंसर देखते हैं। ऋग्वेद का नौवां मंडल सोम देवता को समर्पित माना जाता है, जबकि दोस्तों हमें ध्यान रखना है ऋग्वेद का तीसरा मंडल गायत्री मंत्र को समर्पित है। चलिए दोस्तों आज का अगला क्वेश्चन देखते हैं। यह क्वेश्चन दोस्तों हमारा अंतिम क्वेश्चन है, किस वेद में बलि सूत्रों का जिक्र किया गया? आपके लिए ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए यजुर्वेद में, ऑप्शन नंबर बी अथर्ववेद में, ऑप्शन नंबर सी सामवेद में, ऑप्शन नंबर डी ऋग्वेद में। चलिए इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर होगा यजुर्वेद में। यजुर्वेद में बलि सूत्रों का भी जिक्र मिलता है, जबकि दोस्तों हमें ध्यान रखना है यजुर्वेद यज्ञ संबंधी के मामले में है। अथर्ववेद से दोस्तों हमें औषधियों तथा जादू टोने टोटके के बारे में पता चलता है। ऋग्वेद भारत का सबसे प्राचीन वेद के नाम से जाना जाता है, जबकि सामवेद संगीत से समर्पित है, यानी सामवेद को दोस्तों हमें ध्यान रखना है संगीत का जनक भी कहा जाता है। दोस्तों आप कमेंट में इन चारों वेदों का क्रम भी लिख सकते हैं। चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपने दोस्तों चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ना किया हो तो कृपया कर कर लें। धन्यवाद दोस्तों। हम आपके लिए SSC GD, SSC MTS, railway, NTPC हर एक की तैयारी लगातार करवा रहे हैं। अगर आपने चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ना किया हो तो कृपया कर कर लें।